अच्छो आज हम आठवे कक्षा का पाठ पढ़ने वाले हैं पाठ प्रारम करने से पहले मैं आप से कुछ सवाल पूछना चाहती हूँ जैसे कि अगर आप के जीवन में कोई दुख है या फिर आप अपने जीवन में कुछ पाना चाहते हैं तो आप क्या करते हैं? पाठ भी इसी विशय में है और अमारा पाठ का विशय है प्रार्तना प्रार्तना आठ वी कक्षा का पहला कविता है और यहाँ एक संकालित कविता है संकालित मतलब क्या है? इसी एक मूल से लिया गया कविता इस कविता के द्वारा हम इस कविता का मुख्य उद्देश क्या है हम किसी का अपमान ना करते हुए सबसे मिल जुनकर कोई भेदबाम ना करते हुए सबसे मिल जुनकर रहना चाहिए और किसी का अपमान नहीं करना चाहिए और अमारे देश के प्रति अभिमान रखना चाहिए हम आज इस पाड़ के द्वारा कभी क्या-क्या प्रार्टना खर रहे हैं यहाँ देखेंगे इस कभी यहाँ बताना चाहते हैं कि सच बोले, सच बात विचारे, भले काम पर जीवन आ रहे मिलकर रहे नियम अपना है, बीती बातों को विशरा हैं इसका मतलब क्या है हम लोगों को अमेशा सच बोलना चाहिए सची बातों का विचार करना चाहिए और भले काम पर जीवन वारे इसका मतलब क्या है? हम लोगों को अच्छे अच्छे काम के लिए अपनों जीवन यूचावर करना चाहिए या फिर भलिदान करना चाहिए मिलकर रहे नियम अपनाए बीती बातों को बिस्राए हम लोगों को क्या करना चाहिए सब बेदभाव को भूल कर रहना चाहिए ऐसा नियम अपने जीवन में बनाना चाहिए और हमें बीती बातों को विसराए आम लोगों को क्या करना चाहिए? जो बात बीत गया है उसे क्या करना चाहिए? भूल जाना चाहिए. विसराय का मतलब क्या है? भूल जाना. इस पंती में कभी क्या कहना चाहते हैं? चोटे बड़े सबी मिल जाये. गिरे हुए को तुरंत उटाए. इसका मतलब क्या है? चोटे बड़े. यहां पर चोटे बड़े मतलब क्या है? अमीर और गरीड. आम सब को चोटा या बड़ा यहां भेदबाव नहीं करना चाहिए. आ तो आदमी कस्ट में है. उसे उटाना चाहिए. मतलब उसकी मदद करना चाहिए. मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों पर यहां समाज में आ गया. अब हम इस पाड़ के काटिन शब्दों का अर्थ समझेंगे. पाड़ का कुछ काटिन शब्दार त्यांब कर मैंने लिका है एक है वार्ना. वार्ना मतलब क्या है? समर्पित करना. दूसरा क्या है? विस्राना. विस्राना मतलब बुला देना. दूसरा क्या है? तुरत. तुरत का मतलब क्या है? तुरंद. अब इस पाड़ का काटिन शब्दार थे. आज मैंने जो भी पंती आपको सिखाया है. उसका कटिंग शब्दर यहां पर मैंने लिख लिया है, अब मैं आपको कुछ प्रश्ट दे रहे हूँ, आप अपने होमख बुख में उसका आंसर लिख सकते हैं, आज का आपना होमख का क्वेशन यहां पर मैंने डाल दिया है, एक है बीती बाते इसका मतलग क्या है, दूसरा है आ में कैसे रहना चाहिए इन दो प्रश्णों का उप्तर आपको क्या करना चाहिए अपने पोमक बुख पर लिखना चाहिए ठीक है बच्चों यहां पर अमारा क्लास काता होता है हम कल के क्लास में फिर मिलेंगे बन्यवाद